सब्सक्राइब तो मैं यूटूब चैनल और प्लेस बेल आइकन लेटेस्ट अपडेट हाव तो केल्कुलेट वॉल्यूम ऑफ एर्थ इन फिलिंग फॉर ग्राउड बाई उजिंग ऑटो लेवल आज हम देखेंगे किसी भी ग्राउड में हम अगर फिलिंग करनी होगी तो उसकी कॉवांटिटी हम बिलिंग के लिए कैसे कैल्कुलेट करेंगे लेवल की मदद से तो इसमें तीन स्टेपस है एक तो है recording initial level in level book recording final level in level book preparing measurement sheets तो पहले हम initial levels लेंगे filling के बाद final levels लेंगे और फिर उन initial level और final levels की मदद से हम measurement sheet calculate करेंगे जिससे हमें quantity of earth जो हमने filling में use की होगी वो calculate हो जाएगी तो हमारे पास एक ground है 30 meter by 20 meters तो आज हम देखेंगे उसमें हम quantity of filling जो हमने की है वो कैसे calculate करेंगे तो जो हमारा ground है वो length में 30 meters है और breadth में 20 meters है तो हमने उसका जो plan draw किया है और इस plan को हमने 5-5 meter के offset में divide किया है तो अब हम क्या करेंगे हम इन points पर जैसे हमारा पहला है 0, 5, 10, 15, 20 फिर 5 पर इन 5 पर रीडिंग्स लेंगे फिर 10 पर 15 पर 20, 25, 30 तो सबसे पहले इसमें क्या होगा कि हमें एक benchmark set करना होगा तो यह benchmark जो है वो इस ground की boundary पे भी हो सकता है और इसके बाहर पे भी हो सकता है सबसे हमारा benchmark है और इसका जो RL हम जूम करेंगे यह 100 है तो उसके बाद हम level set करेंगे तो level को हम ground में कहीं भी set कर सकते हैं जब level को set करेंगे तो सबसे पहली staff को benchmark पे रखेंगे और सबसे पहली reading इस benchmark पे लेंगे तो इस benchmark को जो है यह हमने levels ले रखी है तो RL हमने ले लिया 100 और benchmark पे सबसे पहली staff reading ली तो वह हमारी back side में आ गई और जब हमारे उसके बाद हम क्या करेंगे staff को 0, 0 पे रखेंगे 0, 5, 0, 10, 0, 15, 0, 20 5, 0, 5, 5, 10, 5, 15, 5, 20 10, 0, 10, 5, 10, 10, 10, 10, 15, 10, 20 इन सब पॉइंट्स पे हम अपनी level staff को रखेंगे और readings लेंगे तो जो सबसे पहली वाली reading जो हमारी ली हुई है जो हमने benchmark पे ली है वो हमारी back side पे जाएगी और उसके बाद जो हमारी बागी reading जो भी है चाहे हमने 00 पे ली है 0, 5, 0, 10, 0, 15, 0, 20 इस तरीकी से 5, 0, 5, 5, 5, 10, 5, 15, 5, 20 यह सारी reading जो हमारी है वो intermediate side में जाएगी और जो हमारी last reading होगी इस point पे 30 और यहां से 30, 20 पे तो हमारी जाएगी 4 side पे तो हमें सारी reading जब लेंगे तो इनके हम RLs calculate करेंगे तो पहला जो हमारा benchmark उसका RL हमने 100 लिया हुआ है और back side हमारी 0.3 आ गई तो हम HI calculate करेंगे तो HI जो हमारा है RL plus back side और हम HI calculate जब हो गया उसके बाद हमें बागी RLs calculate करने है उसके लिए हम करेंगे use RL equal to HI minus IS तो उसकी मतलब से हम सारे RLs calculate करेंगे और फिर हमारा जी जो last वाली reading होगी वो four side में आईगी तो उसका RL भी जो calculate करेंगे HI minus four side तो यह जो हमने जो initial levels उठाई है हमने staff पे तो उसकी मतलब से हमने RLs calculate किये तो अब हमारे जो initial RLs calculate हो गए है अब उसके बाद हम जो land की filling करेंगे जब हमारी filling होगी तो फिर हम दोबारा यह प्लान लेंगे जो हमने initial levels के time पे लिया था तो यह प्लान है जो हमारा यह already हमारा 55 के grids में divided है तो अब हम इसमें final levels लेंगे तो उस time क्या हमें करना है instrument को कहीं पर भी set करेंगे और जो हमारा benchmark already marked है और उसका RL जो है वो 100 है तो उस पर हम staff को रखेंगे और पहली reading लेंगे तो यह पहली reading है यह हमारी जाएगी back side में तो उसके बाद in points पे जो हमारे ज्यूरो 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 फाइफ ज्यूरो टैन ज्यूरो फिफ्टीन ज्यूरो ट्वेंटी अप्टो थर्टी ट्वेंटी पे हम और इनसाब points पे staff को रखेंगे और readings लेंगे तो इन रीडिंग्स को जो हम Level Sheet पे लेंगे तो यह Level Sheet है इसके मतर से हम Final Levels Calculate करेंगे जो हमारी सबसे पहली Reading Benchmark पे आएगी वो हमारी Backside पे जाएगी और फिर जो सारी Reading है वो हमारी Intermediate Side में जाएगी और जो हमारी Last वाली Reading होगी वो हमारी 4 Side में जाएगी तो फिर हम RL Calculate करेंगे सबसे पहले Hi Hi Equals To RL Plus Backside फिर जो बागी Points के RL है वो हमारी Calculate होंगे Hi Equal To RL Equal To Hi Minus Intermediate Side और यहाँ पे RL Equal To Hi Minus 4 Side तो यह हमारे Final RLs Calculate हो जाएगे तो अब हमारा जो कोई भी Point जो Ground पे है जो हमने Grids बनाए थे जैसे हमारे 0, 0, 0, 0, 5, 0, 10 हर किसी Point के हमारे 2 RLs है एक तो Initial याने Filling से पहले और Final तो अब Initial और Final RL है इसकी मदद से अब हम Quantity of जो हमारी Earth Filling है वो Calculate करेंगे तो उसके लिए जो हमारा Sheet है वो इस Form में होगा तो पहले हम लिखेंगे Rd जो हमारे Points है जिसके पे हमने इसको Divide किया हुआ है इसकी में है 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30 तो 0, 5, 10, 15, 20, 25 और 30 और जो 0 हमारा है 0 पे हमारी जो Distances है जो अलोंग वेड़ है 5, 10, 15, 20 तो 0, 5, 10, 15, 20 फिर 5 पे भी 0, 5, 10, 15, 20 0, 5, 10, 15, 20 तो हर किसी Distances पे जो हमारे है पांच पॉइंट्स ले रखे हैं तो इन पॉइंट्स के जो हमने RLs कैलकुलेट किये हैं जैसे हमारा 00 था उसका Final RL भी लिखा हुआ है Initial RL भी फिर 0, 5 Final RL Initial RL Final RL Initial RL तो हर किसी पॉइंट के जो हमारे 2 RLs है एक तो Initial RL है और एक Final RL है Final RL Minus Initial RL जो है वो हमें देगा Height of Filling तो 00 पे भी हमने Height of Filling कैलकुलेट की 0, 5 पे भी 10 पे भी 15 पे भी 20 पे भी तो फिर अगले में हम क्या करेंगे इन दोनों का Mean लेंगे इसका Mean 1.01 फिर इन दोनों का Mean वो यहां पे लिखेंगे फिर इन दोनों का Mean वो यहां पे आएगा इन दोनों का Mean जो यहां पे आएगा इसी तरीके से हम हर किसी Point पे जो हमारा है 0, 5, 10, 15, 20 जो सबसे पहले Level जो Final Level और Initial Level है उनकी Difference Find करेंगे उसको हम बोलेंगे Height of Filling है Height of Filling के बाद हम Mean Height निकालेंगे तो Mean Height के बाद क्या लिखेंगे अगले जो Row है उसमें लिखेंगे हम Width तो जो Width है जैसे हमारा 0 to 5 तो इसकी जो Distance है हमें पता है 5 है 5 to 10 यह भी 5 है 10 to 15 यह भी 5 है 15 to 20 यह भी 5 है उसके बाद जो यह Mean Height हमारी आगई इन दोनों का Mean 5 जो असल में 5 है इन दोनों की Difference 0-5 यह 5 भी है 10-5 यह 5 तो फिर जो यह Width है Mean Height of Filling multiplied by Width यह हमें Cross-sectional area देगा तो 5.05 जो Cross-sectional area है यहां से यहां तक है 0 to 5 फिर 1 multiplied by 5 यह हमारा यहां से यहां तक Cross-sectional area फिर इसी दर इकिसे 4.95 इस portion का और 4.73 यह इस portion का है तो यह हमारा Cross-sectional area calculate हो गया है 0 to 5, 5 to 10, 10 to 15, 15 to 20 जब उनको Sum करेंगे तो यह हमारा Total Cross-sectional area आएगा इसका At 0, Total Cross-sectional area जो हमारा आएगा 19.73 इसी method से फिर हम 5 पे भी calculate करेंगे Total यह Cross-sectional area फिर 10 पे फिर 15 पे फिर 20 पे उसके बाद 25 पे भी और 30 पे भी तो अब हमारे Cross-sectional area जो है हर किसी grid पे calculate हो गया है 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30 तो उसके बाद करना है हमें क्या करना है 19.73 और 20.77 का average लेना है तो यह हमारी quantity आएगी फिर ऐसी 20.77 और 17.41 का mean लेंगे multiplied by distance 15-10 यह हमारा 10-5 यह आएगा 5 तो इसको multiply करेंगे यह quantity फिर इन दोनों का mean 14.125 और यह distance हमारी है 15-10 यह हमारी 5 है तो इसी तरीके से हम जो यह है average cross-sectional area को multiply करेंगे distance से यह हमारी quantity आएगी फिर यहाँ पर 24 और 45.75 का mean लेंगे तो वो 35 आएगा और 45 और 46 का लेंगे तो 46.205 आएगा तो distance के साथ multiply करेंगे तो यह हमारी quantity आएगी तो इस quantity का हम सम करेंगे तो जो हमारी total quantity फिलिंग किया रही है वो आ रही है 763.03 तो यह हमारी फिलिंग है अब इसमें वाइड्स डिड़क्ट होते हैं तो वाइड्स जो डिड़क्ट होत है ऐस पर specification अगर हम अर्स में देखेंगे कि जो वाइड्स है वो कितने डिड़क्ट होंगे एक तो बता रहा है इन लूस टेक्स साच अच आज काट लोड्स लॉरी लोड्स एक्स्ट्र तो अगर हम गाड़ी से मिटी ला रहे हैं और उसको ग्राउंड में फिल कर रहे हैं यहीं कि मैशीनेरी यूज नहीं कर रहें इसको कामपैक्ट करने के लिए तो तब उसमें वाइड्स टिडिड्क होंगे 20 परसन्ट होंगे तो अगर हम light machinery use कर रहे हैं उसको consolidate करने के लिए तो अगर हम heavy machinery से इसको compact कर रहे हैं लेकिन optimum moisture content पे नहीं कर रहे हैं तो तब जो deduction है वो 5% होगी तो अगर हम heavy machinery के मदद से कर रहे हैं और optimum moisture content पे कर रहे हैं तो तब जो deduction है तो निल होगी और अगर हम filling जब हम under floors जो filling करते हैं उसमें भी जो deduction है निल हो रहे हैं तो अब हम यहाँ पे ले रहे हैं कि हमने जो filling की हुई है काट लोड से की है इसमें machinery हमने यूज नहीं की है तो हम जो इसमें voids है वो 20% हम subtract कर रहे हैं तो जो हमारी quantity आ रही है जो हमें pay होगी वो होगी 610.42 तो इस method से अब किसी भी लैंड का जिसके जो भी dimensions होंगे तो हम quantity of earth filling जो है वो calculate कर सकते हैं I hope आपको इस वीडियो पसंद आया होगा इसको like कीजिएगा share कीजिएगा